तो भाई इस वीडियो में करने जा रहे हैं oppo k12x और Redmi 13 5G के बीच Speed Test और बिना एक भी सेकंड का भाई शुरुआत करते हैं रीस्टार्ट टेस्ट से। जब तक दोनों डिवाइस होते हैं रीबूट तब तक मैं बता दूं कि oppo K12x में आपको मिलता है डायमेंसिटी का 6300 Processor, वहीं Redmi 13 5G में आपको मिलेगा स्नैपड्रैगन का 4 Gen 2 Processor। और यहाँ पर Redmi 13 5G थोड़ा सा जल्दी रीस्टार्ट हुआ oppo K12x के कंपैरिजन में। आगे बात करेंगे दोनों ही डिवाइसेस की Gaming परफॉर्मेंस, कॉमन यूज़ में दोनों कैसा परफॉर्म करते हैं, AnTuTu Benchmark Scores के बारे में। तो शुरुआत करते हैं यहाँ AnTuTu Benchmark Scores से। तो AnTuTu Benchmark Scores की बात करें तो टोटल दोनों का है लगभग साढ़े चार लाख के आसपास। सबसे पहले सीपीयू स्कोर्स की बात करें यानी कि कॉमन यूज़ की, तो दोनों का ही स्कोर लगभग डेढ़ लाख के आसपास है, यानी कि कोई खास फर्क नहीं है। हाँ, थोड़ा बहुत स्कोर यहाँ पर Redmi 13 5G का जरूर ज़्यादा है। इसके बाद अगर Gaming स्कोर की बात करें यानी कि जीपीयू स्कोर की, तो पिचासी हज़ार के आसपास स्कोर है k12x का, वहीं Redmi 13 5G का स्कोर है बासठ हज़ार के आसपास, यानी कि यहाँ पर k12x का स्कोर बहुत ज़्यादा है। मेमोरी स्कोर की बात करें तो Redmi 13 5G का स्कोर यहाँ पर ज़्यादा है। इसके साथ ही साथ डिवाइस की राइट स्पीड भी Redmi 13 5G की जस्ट डबल है k12x से। अब यहाँ पर थोड़ा सा प्रैक्टिकली बात कर लेते हैं कि प्रैक्टिकली दोनों डिवाइसेस कैसा परफॉर्म करते हैं। तो क्लॉक एप्लीकेशन k12x पर जल्दी लोड हुआ, कैलकुलेटर अगेन k12x पर जल्दी लोड हुआ, क्रोम यहाँ पर Redmi 13 5G पर पहले लोड होता है, कैमरे का एप्लीकेशन Redmi 13 5G पर पहले लोड हुआ, सेटिंग्स k12x पर पहले लोड हुई। इसके बाद कैंडी क्रश छोटा सा गेम है ये, और ये क्विक रेस्पॉन्स टाइम की बात करें तो Redmi 13 5G का बेहतर है, और एप्लीकेशन Redmi 13 5G पर पहले लोड हुआ है एज़ कंपेयर टू k12x। ये एक छोटा सा गेम है और इससे देखते हैं ये पहले किस पर लोड होता है। हालांकि अगर सेम एप्लीकेशन या फिर सेम वर्जन आप दोनों डिवाइसेस पर लॉन्च करके देखते हो तो वो Redmi 13 5G पर जल्दी लोड होते हैं, और ये एप्लीकेशन भी Redmi 13 5G पर जल्दी लोड हुआ। लेकिन आप नेटिव एप्लीकेशंस ट्राई करते हो जैसे कि क्लॉक, कैलकुलेटर या फिर सेटिंग्स, तो वो oppo K12x पर जल्दी लोड होते हैं। हो सकता है कि यूआई थोड़ा सा लाइट हो k12x का एज़ कंपेयर टू Redmi 13 5G, और ये लास्ट एप्लीकेशन भी Redmi 13 5G पर जल्दी लोड हुआ, यानी कि प्रैक्टिकली कॉमन यूज़ में Redmi 13 5G आपको बेहतर परफॉर्मेंस दे देगा। अब बात करते हैं Gaming परफॉर्मेंस की। तो AnTuTu Benchmark Scores के मुताबिक Redmi 13 5G Gaming के लिए बहुत अच्छा डिवाइस नहीं है, और इस समय ये जो आप गेम देख रहे हो इसे मैं Medium ग्राफिक सेटिंग्स पर Redmi 13 5G पर प्ले कर रहा हूँ, और जगह जगह पर यहाँ ग्लिच देखने को मिलता है Medium ग्राफिक्स सेटिंग्स पर भी। अब Medium ग्राफिक्स सेटिंग्स पर जब यहाँ पर आपको इशू देखने को मिलते हैं तो High Graphics सेटिंग्स पर तो आप इस गेम को भूल ही जाइए कि आप बहुत अच्छे से रन कर पाओगे।
माइनर लैग के साथ आप Medium ग्राफिक्स तक के गेम्स Redmi 13 5G पर प्ले कर सकते हो। बात करें अगर k12x के बारे में तो यहाँ पर Medium ग्राफिक्स सेटिंग्स में कोई इशू देखने को नहीं मिला। Medium ग्राफिक्स सेटिंग्स पर आप ये गेम, सेम गेम बड़े आराम से अपने डिवाइस पर रन कर सकते हो, किसी तरह का कोई इशू आपको देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन High Graphics के गेम्स आप अपने k12x पर भी रन नहीं कर सकते, बहुत ज़्यादा इश्यू और लैग देखने को मिलते हैं। कहने का मतलब और Gaming परफॉर्मेंस में compare करें तो k12x यहाँ पर Redmi 13 5G से बहुत बेहतर डिवाइस है और Gaming के लिए या फिर इस टेस्ट के लिए दोनों ही डिवाइसेस के सिक्स जी बी रैम वाले वेरिएंट यूज किए गए हैं। अब बात करते हैं Multitasking परफॉर्मेंस की। वीडियो थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड मोड पर है तो छः सात एप्लीकेशन दोनों डिवाइसेस के बैकग्राउंड पर रन है। यहाँ पर बारी बारी से ट्राई करते हैं कि किस डिवाइस के बैकग्राउंड से एप्लीकेशन क्लोज हो जाते हैं। तो अभी तक दोनों डिवाइसेस पर लगभग सेम ही एप्लीकेशन बैकग्राउंड पर बने हुए हैं और सेटिंग्स का एप्लीकेशन थोड़ा सा डिले हुआ k12x पर और कैंडी क्रश यहाँ से Redmi 13 5G पर पूरी तरह से क्लोज हो चुका है। आगे देखते हैं बाकी के एप्लीकेशंस की किस डिवाइस पर कैसी परफॉर्मेंस देखने को मिलती है। तो यहाँ पर ये एक छोटा सा गेम कार रेसिंग का और ये k12x से क्लोज हो चुका है, जबकि Redmi 13 5G के बैकग्राउंड पर बना हुआ है। थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं, ये एप्लीकेशन भी Redmi 13 5G के बैकग्राउंड पर बना हुआ है, जबकि k12x के बैकग्राउंड से क्लोज हो चुका है। कोई बहुत ज़्यादा एप्लीकेशन दोनों डिवाइसेस के बैकग्राउंड पर नहीं थे, सात या आठ एप्लीकेशन दोनों डिवाइसेस के बैकग्राउंड पर थे और सिक्स जी बी रैम पर आपको वहाँ बहुत अच्छी परफॉर्मेंस देखने को नहीं मिलती। यानी Multitasking में दोनों ही लगभग सेम है और कोई खास परफॉर्मेंस आपको यहाँ देखने को नहीं मिलेगी।